Hello students, welcome to my YouTube channel Todaysdawneducation. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम लोग सॉल्व करते हैं आपके हिंदी विषय के सभी चैप्टर्स के Question and answer, जिसमें आज हम सॉल्व करने वाले हैं एक नए चैप्टर को जिसका नाम है Jhansi ki rani. तो ये है आपका एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम, बहुत ही शानदार पोएम है आपकी बुक में। तो चलिए आज हम इसके Question and answer को सॉल्व करेंगे। और मैं आपको बता दूं, अगर आपने इससे पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उन सारी वीडियोस को सीरियल वाइज देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उन सारी वीडियोस का लिंक दे दिया गया है, वहां से भी आप उन सारी वीडियोस तक पहुंच सकते हैं। तो चलिए हम बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस, प्रेस कर दें। इससे ये होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपके चैप्टर का नाम है Jhansi ki rani, जिसे लिखा है सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने। और आज हम इसके Question and answer को सॉल्व करेंगे। चैप्टर है आपका 10, Class-6 हिन्दी। ओके, तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, चलिए इसे रीड आउट करते हैं। पहला प्रश्न है, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत है? पहला है, तो इसका आंसर देखते हैं। आंसर है इसका, इस पंक्ति में लेखिका ने झांसी के राजा गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु के कारण रानी के विधवा होने की ओर संकेत किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? काली घटा घिरने की बात क्यों कही गई है? आंसर देखते हैं इसका। आंसर है, इस पंक्ति में लेखिका ने रानी के सुख पर दुख की छाया का, को दर्शाया है। राजा गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु से उनके जीवन में दुखों का पहाड़ टूट गया था। एक तो उनके सुहाग को काल ने अपना ग्रास बना लिया, दूसरा राजा के मरते ही झांसी लावारिस हो गई, यानी झांसी पर राज करने को कोई था ही नहीं। निसंतान राजा की मृत्यु ने अंग्रेजों को झांसी पर कब्जा करने का सुअवसर दे दिया, क्योंकि वहाँ जो राजा थे उनका कोई भी पुत्र नहीं था जो कि झांसी पर राज कर सके।
आगे देखते हैं, जिससे रानी पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। ओके, अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो, कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान क्या बताना चाहती हैं? तो आइए देखते हैं इसका उत्तर। उत्तर है इसका, लेखिका के अनुसार उस समय भारत गुलामी की बेड़ियों में जकड़ा था, उसकी दशा शिथिल और जर्जर हो चुकी थी। शिथिल का मीन्स है जो बिल्कुल कुछ करने योग्य नहीं हो, उसे शिथिल कहते हैं। ओके, बिल्कुल जो एक ही स्थान पर रहे, इसमें कोई मूवमेंट नहीं हो, कोई काम नहीं हो, कोई विकास नहीं हो, कोई डेवलपमेंट नहीं हो। तो भारत कैसा था उस समय? बिल्कुल शिथिल हो गया था और जर्जर हो गया था, यानी कि बिल्कुल उखड़ा था, बिल्कुल टूटा था, कोई भी विकास की कोई बात नहीं थी, लोग परेशान थे, भुखमरी थी, बीमारी थी, ओके, गुलामी थी सबसे बड़ी बात। लोग अपनी इच्छा से कुछ भी नहीं कर पाते थे, अपनी इच्छा से कुछ भी नहीं कर पाते थे, सिर्फ और सिर्फ क्या करते थे, अंग्रेज़ों की मर्जी चलती थी और वो उनकी ही आज्ञाओं का पालन उनको मजबूरी की वजह से करना पड़ता था। तो देखते हैं, अंग्रेज धीरे धीरे पूरे भारत को अपना गुलाम बनाने में लगे हुए थे, परंतु उस गुलामी को स्वीकार न करने वाली और आज़ादी का बिगुल बजाने वाली Jhansi की रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के विरुद्ध अपनी तलवार खींच ली। उनकी इस वीरता ने सबके मन में एक नया उत्साह भर दिया था कि एक स्त्री अंग्रेजों का सामना करने के लिए तैयार है, तो फिर क्यों ना हम स्वयं इस गुलामी के विरुद्ध आवाज़ उठाएं। तब इस गुलामी की बेड़ियों में जकड़े हुए भारत, जिसको सुभद्रा कुमारी चौहान ने क्या कहा है, बूढ़े भारत, बूढ़ा भारत कह करके इसको संबोधित किया है। तो बूढ़े भारत में रानी लक्ष्मीबाई ने नया उत्साह और वीरता फूंक दी, जिसे सुभद्रा जी ने नई जवानी कह, कह करके संबोधित किया है, जिसने सन अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए। अठारह सौ सत्तावन में। ओके, अगला प्रश्न है, झांसी की रानी के जीवन की कहानी अपने शब्दों में लिखो और यह भी बताओ कि उनका बचपन तुम्हारे बचपन से कैसे अलग था। तो आइए देखते हैं कैसा था झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का बचपन। झांसी की रानी के बचपन का नाम छबीली था। उनका बचपन शस्त्र चलाने, घुड़सवारी सीखने, युद्ध कला सीखने में बीता। उन्होंने यह शिक्षा नाना के साथ प्राप्त की थी। जब वह कुछ बड़ी हुई तो उनका विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव से हुआ, परंतु जल्द ही राजा की आकस्मिक मृत्यु ने रानी को विधवा बना दिया। राजा के संतानहीन होने का लाभ उठाकर उनकी मृत्यु के पश्चात अंग्रेजों ने झांसी पर अधिकार जमाने का प्रयास किया, परंतु रानी ने क्या किया? रानी ने इसका विरोध किया और अंग्रेजों के विरुद्ध अपनी तलवार उठा ली और इसी स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के साथ लड़ते हुए वो वीरगति को प्राप्त हो गई और भारतीय इतिहास में वीरांगना कहलाई। रानी का बचपन हमारे बचपन से कई मायने में अलग था। ये तो आपको बहुत ही अच्छे से इसको, इसका डिफरेंस आपको समझ में आएगा। आजकल के बचपन में क्या होता है, बच्चे गेम खेलने में व्यस्त रहते हैं, गेम खेलने में व्यस्त रहते हैं और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। लेकिन झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का जो बचपन था वो गुड्डे गुड़ियों का खेल नहीं था। गुड्डे गुड़ियों की जगह पे वो क्या करती थी, घुड़सवारी सीखती थी, तलवार चलाना सीखती थी, बर्छी चलाना सीखती थी। ओके, आगे देखते हैं। रानी का बचपन हमारे बचपन से कई मायने में अलग था। उन्हें, उन्होंने गुड्डे गुड़ियों से न खेलकर तीर, तलवार, भाला, बर्छी चलाना सीखा, जिससे आगे चलकर रानी का गौरवपूर्ण इतिहास बना। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चार, वीर महिला की इस कहानी में कौन-कौन से पुरुषों के नाम आए हैं? इतिहास की कुछ अन्य वीर स्त्रियों के की कहानियां खोजो। चलिए आइए इसका उत्तर देख लेते हैं हम लोग। रानी की इस कहानी में निम्नलिखित वीर पुरुषों के नाम आए हैं। कौन-कौन है? नाना धोंडो पंत और अहमद शाह मौलवी, तात्या टोपे, अजीमुल्ला और ठाकुर कुंवर सिंह, इनके नाम आए हैं। और कुछ वीर स्त्रियां जो थीं उनके नाम इस प्रकार हैं: कित्तूर की रानी चेन्नम्मा, श्रीमती इंदिरा गांधी और सरोजनी नायडू। और भी आप स्त्रियों के नाम जानते हैं तो इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, झांसी की रानी के जीवन से हम क्या प्रेरणा ले सकते हैं? आइए देखते हैं इसका उत्तर। झांसी की रानी के जीवन से हमें यह प्रेरणा मिलती है कि आज़ादी स्वयं में एक मूल्यवान वस्तु है। इसको बनाए रखने के लिए हमें कोई भी कीमत चुकानी पड़े, हमें पीछे नहीं हटना चाहिए। रानी लक्ष्मीबाई चाहती तो अंग्रेजों की बात मानकर आराम से अपना जीवन यापन कर सकती थी, बिल्कुल, लेकिन उन्होंने क्या किया, इसके विरुद्ध इसके विरुद्ध होकर उनसे युद्ध लड़ा और सबको चेताया कि स्वयं के स्वार्थ को छोड़कर हमें देश के यानी राष्ट्र हित के विषय में सोचना चाहिए, फिर चाहे खुद के खुद को उसमें न्यौछावर करने की बात क्यों ना आ जाए। ओके, खुद खुद को न्यौछावर करने की बात आ जाए तो इसमें भी हम पीछे नहीं हों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर छः, अंग्रेजों के कुचक्र के विरुद्ध रानी ने अपनी वीरता का परिचय किस प्रकार दिया? उत्तर देखते हैं इसका। अंग्रेजों ने यह नीति बना रखी थी कि जिस भी राज्य का राजा संतानहीन हो या कमज़ोर हो उस पर ब्रिटिश सरकार अपना अधिकार कर लेगी, परंतु रानी ने इसका विरोध किया और उनके अधीन रहना स्वीकार न कर उनसे लड़ना स्वीकार किया। तो क्या किया उन्होंने, उनके अधीन होने के बजाय, उनके अंडर होने के बजाय उन्होंने उनको यही अच्छा लगा कि वो उनसे लड़ करके अपनी जो है अपने आप को गुलाम ना करें, वो अपने आप को स्वतंत्र रखें और अपने राज्य को बचाए रखें। अपनी अंतिम सांस तक भी वो अंग्रेजों के आगे झुकी नहीं और वीरता से लड़ती हुई वीर गति को प्राप्त हुई। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सेवन, रानी के विधवा होने पर डलहौजी क्यों प्रसन्न हुआ, उसने ऐसा क्यों किया? तो इसका उत्तर देखते हैं। डलहौजी जानता था कि राजा गंगाधर राव निसंतान थे, यानी उनकी कोई भी संतान नहीं थी। अंग्रेजों ने वैसे ही एक नीति बनाई थी कि जिस राजा के कोई संतान नहीं होगी उसको अंग्रेजी राज्य में मिला लिया जाएगा। और उनके कोई पुत्र न होने की वजह से झांसी के राजा की मृत्यु का समाचार पाकर डलहौजी जो था, डलहौजी के लिए सोने पे सुहागा होने वाली बात हो गई। उसको लगा कि अब तो राज्य हमारे हाथ में ही है, एक निसंतान राजा की विधवा क्या कर पाएगी।
उसने तुरंत ही झांसी पर कब्जा करने का मन बना लिया और झांसी पहुंच गया। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट करो। पहला है, गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। तो चलिए आइए इसका भावार्थ देख लेते हैं। इस पंक्ति के द्वारा उस समय की भारत की अवस्था को बताया गया है जब अंग्रेजों ने अपनी कूटनीतियों के दम पर भारत को अपना गुलाम बना लिया था। कोई भी उनका विरोध करने का साहस न करता और चुपचाप गुलामी की बेड़ियों में जकड़े हुए बैठे रहते। परंतु रानी लक्ष्मीबाई के विरोध ने सारे भारत को झकझोर दिया। तब भारत की जो नींद जागी और जब एक स्त्री लक्ष्मीबाई इनका विरोध कर सकती है तो हम क्यों नहीं कर सकते, हम क्यों इस गुलामी में जिए और हमें भी अपनी स्वतंत्रता प्यारी है। पूरे भारत में स्वतंत्रता की यानी आज़ादी की लहर दौड़ पड़ी। यानी जो भी काम, जो भी स्टेप्स रानी लक्ष्मीबाई ने उठाए थे वो बहुत ही प्रेरणा देने वाले थे। न केवल स्त्रियों को बल्कि इससे पुरुषों को भी प्रेरणा मिली और वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने के लिए उठ खड़े हुए। ओके, अगला देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। तो इसका भावार्थ देखते हैं हम। अंग्रेजों ने भारत के राज्यों पर कब्जा करने के लिए एक नीति बनाई कि रा, जो राजा संतानहीन होगा उस राजा को ब्रिटिश राज्य में मिला लिया जाएगा। झांसी के राजा की मृत्यु अंग्रेजों के लिए सोने पे सुहागा वाली बात थी। वो बिना वक्त गंवाए रानी लक्ष्मीबाई के पास झांसी पहुंच गए कि अब इस राज्य को चलाने के लिए कोई उत्तराधिकारी नहीं बचा है, तो अब ये ब्रिटिश सरकार के अधीन कर लिया जाएगा और वो स्वयं इस राज्य का कार्यभार संभालेंगे। तो ऐसी उनकी सोच थी। तो सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने बहुत ही सुंदर शब्दों में इस वाक्य को बयान किया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इसको पढ़ने पे बहुत ही अच्छा महसूस होता है। I am sure आपको भी ये पोएम जो है बहुत ही पसंद आता होगा। मुझे तो बहुत ही पसंद है। आपको कितना पसंद है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो यहीं पे होता है इस वीडियो का the end. I am sure ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए ऐसी ही सॉल्यूशन वाली वीडियोस। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए Todaysdawneducation।